उमरिया जिले के पाली मुख्यालय में स्थित गिंजरी गांव के समीप बन रहे I T I सहित बालक बालिका छात्रावास भवन वर्षों बीत जाने के बाद भी अब तक पूर्ण रूप से तैयार नहीं हुआ, जिसमें छात्रों को अन्यत्र तकनीकी शिक्षा लेने के लिए जाना पड़ता है। दरअसल क्षेत्र के विधायक व प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री मीना सिंह ने बीते अठारह जून दो हज़ार अठारह को नौ करोड़ पचानवे लाख बहत्तर हजार रुपये लागत से कौशल विकास योजना अंतर्गत I T I भवन सह बालक व कन्या छात्रावास कार्य का भूमि पूजन किया था, जिस कार्य को पूर्ण करने का ठेका गिरिराज कंस्ट्रक्शन अशोकनगर को दिया गया था। वहीं कार्य पूर्ण करने की अवधि अठारह माह दी गई थी। उक्त ठेकेदार द्वारा वर्षों बीत जाने के बाद भी अब तक भवन पूर्ण रूप से तैयार नहीं किया गया। ताज्जुब की बात तो यह है कि तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग के संरक्षण में यह कार्य होना था, लेकिन जिम्मेदार अधिकारी गहरी नींद में सो रहे हैं। इस संबंध में छात्र नेता हर्ष अवधिया ने कहा कि समय में I T I भवन न बनने से छात्रों को बेहद परेशानी होती है। वहीं एस डी एम नेहा सोनी ने संबंधित विभाग से जानकारी लेकर कार्रवाई का आश्वासन दिया है। मामले में बी जे पी जिला अध्यक्ष दिलीप पांडे ने कहा कि जिम्मेदार अधिकारी बात कर समस्या हल की जाएगी, साथ ही दोषियों पर कार्रवाई भी की जाएगी।
अभी साल भर के अंदर उन्होंने दस करोड़ की राशि यहाँ पर स्वीकृत करके उन्हें भोपाल से भेजा है और जिसका भूमि पूजन आप सबके सहयोग से अभी यहाँ पर संपन्न हुआ। और मैं ये कह सकती हूँ कि अभी तो एक ही ट्रेड चला रहे थे, क्योंकि भवन नहीं था, किराए से भवन ले रखे हैं, तो एक जैसे एक ही ट्रेड पर्याप्त नहीं था हमारे बच्चों के लिए। और जिस दिन ये भवन अठारह महीने का है, इसका बनने का जो टाइम पीरियड लगेगा और अठारह महीने के बाद जब भवन बन के खड़ा हो जाएगा तो छः ट्रेड चालू हो जाएंगे। और अगर ज़रूरत और महसूस होगा तो हमारी योजना है कि हम दस ट्रेड भी यहाँ पर कराएंगे, जो हमारे क्षेत्र के लिए, हमारे पढ़ने वाले जो तकनीकी शिक्षा की जो पढ़ाई हमारे बालक बालिकाएं कर रहे हैं, उनके लिए एक बहुत उपलब्ध बड़ी उपलब्धि है और ख़ासकर इस क्षेत्र के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। और इसलिए मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का फिर से उनका बहुत अभिनंदन करना चाहती हूँ।
के छात्रों को असुविधा का सामना करना पड़ता है, जिसके कारण छात्र यहाँ हमारे पाली के छात्र कहीं नहीं तो शहडोल जाएंगे, नहीं तो उमरिया जाएंगे, जो कि यहाँ से कम से कम चालीस पचास किलोमीटर दूर है। हम लोग शासन प्रशासन से मांग करते हैं कि जल्द से जल्द निर्धारित समय समय में I T I college का निर्माण करें, ताकि यहाँ के छात्र छात्राओं को सुविधा हो और जो असुविधा का सामना करना पड़ रहा है उससे छात्र बच सके।
संस्था प्रमुख I T I का एक लेटर आया है कि लगभग निर्माण कार्य पूर्ण होने को है। आ, कुछ तहसीलदार से रिलेटेड कुछ मुद्दों के लिए उनका पत्र आया था जो हम पूर्ति कराएंगे। संबंधित विभाग से भी बात करेंगे कि निर्माण कार्य कब से आवंटित हुआ है और वो क्यों पूर्ण नहीं हुआ है। हालांकि संस्था प्रमुख के पत्र अनुसार तो निर्माण कार्य लगभग पूर्ण होने को आया है।
देखिए, आपके माध्यम से यह बात मेरे संज्ञान में आई है। निश्चित ही हमारी सरकार के यशस्वी मुख्यमंत्री छात्रों की तकनीकी शिक्षा को लेकर संवेदनशील हैं और सतत पूरे प्रदेश में I T I की बिल्डिंग बन रही, नए कॉलेजों के निर्माण हो रहे हैं, महिलाओं के क्षेत्र में नर्सिंग होम बनाए जा रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं यदि I T भवन बनना हमारे ज़िले में सुनिश्चित हुआ है और वह तय समय सीमा में नहीं बना है तो उसके पीछे किन कारणों से नहीं बना है उनकी जांच की जाएगी। और आपके माध्यम से यह बात जो मेरे संज्ञान में आई है निर्धारित फोरम में उठाते हुए स्थानीय कलेक्टर साहब से बात की जाएगी, प्रशासन को अवगत किया जाएगा और उस कार्य को क्यों इतना लेट लतीफ़ी की जा रही है, इसके पीछे जो जवाबदेह लोग हैं उनके ऊपर कार्रवाई भी की जाएगी। और मैं आपको यह सुनिश्चित करते हुए बताता हूं कि उसका स्वयं मैं निरीक्षण करके देखकर स्थानीय प्रशासन को अवगत कराऊंगा और शीघ्र I T I भवन की सौगात छात्रों को मिल सके, क्योंकि हमारे मुख्यालय से जिला मुख्यालय से पाली की दूरी चालीस किलोमीटर की है और छात्रों को आने जाने में दिक्कत होती है। I T भवन I T I भवन अगर हमारे ज़िले में संचालित होगा, हमारे नगर में संचालित होगा, तो उससे हमारे छात्रों का कल्याण होगा और छात्रों का भविष्य उज्जवल होगा। इसलिए मैं पुरजोर प्रयास करूंगा कि I T I भवन शीघ्र आरंभ हो और उसका कार्य जल्दी से जल्दी संपन्न हो।
बिरसिंहपुर पाली से दीपू त्रिपाठी की रिपोर्ट।